तो डेली हम मोमोज़ तो खाते हैं, लेकिन आज मैं आपके लिए लाई हूँ एकदम नए स्टाइल में अलग तरीके की स्टफिंग के साथ मोमो। तो जी हाँ, आज हम बनाएँगे एकदम कलरफुल। कलर के लिए मैंने यूज़ करा है हरा धनिया। आप चाहे तो करी पत्ता, हरा धनिया या पालक किसी का भी पेस्ट बना करना आप डो लगा लीजिएगा। उसके बाद जो है यहाँ पर मैं आज फीलिंग बना रही हूँ आलू की चटपटी सी। जी हाँ, वैसे तो हम सब्जी खाते ही हैं चाइनीज़ स्टाइल में, लेकिन आज हम इसकी फीलिंग बनाएँगे एकदम देसी तरीके से। और ये मैंने ना फर्स्ट टाइम ट्राई किया था, काफ़ी टेस्टी लगा था मुझे, सोचा कि आपके साथ भी शेयर करूँ। तो इसके लिए मैंने ना यहाँ पर बॉयल आलू लिया है, प्याज, हरी मिर्ची, नमक, मिर्च मसाले। आप चाहे तो इसमें मतलब एकदम चटपटी सी फिलिंग बना सकते हैं, धनिया पत्ती डाल सकते हैं। उसके बाद एकदम पतला पतला बेलने के बाद मैं इसको अलग तरीके की शेप दे रही हूँ। और ये जो स्टफिंग है ना बिल्कुल भी नहीं फटती है, एकदम परफेक्टली कुक होती है और आपको ऐसा लगेगा भी नहीं कि ये हम क्या खा रहे हैं या इसमें मोमो का टेस्ट नहीं आ रहा। एकदम बेहतरीन लगते हैं, एकदम यूनिक स्टाइल और काफ़ी अलग हटके इसका टेस्ट लगता है। तो मैं इसे स्टीम करने के लिए रख दूंगी और मीडियम फ्लेम पर 15-20 मिनट में इसे स्टीम कर रही हूँ। और स्टीम करने के बाद आप देख सकते हैं इसका कलर, इसका टेक्सचर और इसका साइज़ मतलब एकदम परफेक्ट है। आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और देखिएगा।